हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का mjt education में। दोस्तों आज है 30 जून। आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे 30 जून 2023 के मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चंस के बारे में। आज की वीडियो बहुत ज़्यादा डिटेल में है तो आप लोग पूरा ध्यान से देखिएगा और इसमें हम लोग सूचकांक की भी बात करेंगे, पिछले दिनों के जो भी इंडेक्स आए हैं सबको आज हम रिवीजन करेंगे। चलो तो शुरू करते हैं हम लोग कल के Current Affairs के रिवीजन से। तो कल हम लोगों ने पढ़ा था क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग में कौन सा भारतीय संस्थान टॉप पर है, तो आईआईटी बॉम्बे जो है ये भारतीय इंस्टीट्यूट्स में टॉप पर है। ऑपरेशन कन्विक्शन ये उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा शुरू किया गया है गौ हत्या जैसे जघन्य अपराधों से रोकने के लिए, बचाने के लिए। क्रेडिट कार्ड आधारित यूपीआई भुगतान की अनुमति देने वाला पहला पब्लिक सेक्टर का बैंक बन गया है केनरा बैंक। और अभी हाल ही में झूलन गोस्वामी, हीथर नाइट और इयन मॉर्गन, इन तीन खिलाड़ियों को एमसीसी विश्व क्रिकेट समिति में शामिल किया गया है। The Yoga Sutra for children नाम की बुक लिखा है रूपा पाई ने। और रोहित जावा ये हिंदुस्तान यूनिलीवर इंडिया के एमडी और सीईओ होंगे। और वहीं pm modi ने भोपाल से पांच वंदे भारत एक्सप्रेस को हरी झंडी दिखाई है। दुनिया भर में सबसे बड़े सड़क नेटवर्क के मामले में भारत आ गया है दूसरे पोजीशन पर। और अभी भारत जो है इसने विशेष ओलंपिक विश्व खेल में 202 मेडल जीते हुए हैं, total 202 medal. Lithium ion battery के जो जनक हैं, आविष्कारक हैं, आविष्कारक थे जॉन बैनिस्टर गुडइनफ, इनका निधन हो गया है। इनको 2019 में नोबेल भी मिल चुका था। ये टॉप 10 क्वेश्चंस थे Current Affairs से कल की वीडियो से, जिनका आपने किया क्विकली रिवीजन। अब बात करेंगे आज की Current Affairs की। तो पहला क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट, प्रत्येक वर्ष 29 जून को किसकी जयंती पर राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस मनाया जाता है? तो देखिए पीसी महालनोबिस जी, ये भारत में फादर ऑफ इंडियन स्टैटिस्टिक कहे जाते हैं, भारतीय सांख्यिकी के जनक कहे जाते हैं। और इन्हीं की जयंती होती है 29 जून को, और जब हम लोग मनाते हैं भारतीय सांख्यिकी दिवस या कहें राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस। ठीक है, यहाँ पर देखो फादर ऑफ इंडियन स्टैटिस्टिक। दोस्तों सांख्यिकी का जो शुरुआत में मॉडल है वो इन्होंने ही दिया था। यहाँ तक कि जो भारत का जो राष्ट्रीय सांख्यिकी संगठन है, सीएसओ जिसे कहते हैं हम लोग, जो राष्ट्रीय आय की गणना करता है, उसका उसकी एस्टेब्लिशमेंट में इन्हीं का योगदान था, अहम योगदान था। पहले अध्यक्ष भी यही बनाए गए थे। ठीक है, आज़ादी के बाद सीएसओ का गठन किया गया, सीएसओ संस्था बनाई गई और उसी के द्वारा राष्ट्रीय आय की गणना की जाती है। अच्छा, भारत में पंचवर्षीय योजनाओं के बारे में तो आपने जरूर ही सुना होगा। तो पंचवर्षीय योजनाओं में दूसरी जो पंचवर्षीय योजना थी ना, जिसमें इंडस्ट्रीज को ज्यादा बढ़ावा दिया गया, फोकस किया गया इंडस्ट्रीज को, औद्योगिकरण पर, ठीक है, उसका मॉडल इन्होंने ही दिया था, प्रशांत चंद्र महालनोबिस जी ने। ठीक है, पीसी महालनोबिस हम लोग इसको शॉर्ट फॉर्म में इनका नाम लेते हैं, और प्रशांत चंद्र महालनोबिस इनका पूरा नाम है। क्लियर है? तो 2007 से ये दिवस मनाया जाता है, ये भी पूछा जाता है, याद रखिएगा। ठीक है, चलिए, तो थीम तो बहुत ज्यादा लंबी है इसलिए थीम के पीछे आपको नहीं जाना है, आप आगे बढ़िए। अच्छा, अब जून मंथ खत्म हो गया आज, तो जून मंथ के जितने भी इंपॉर्टेंट डेट आई हैं आज लास्ट बार रिवीजन करवा देता हूँ।
एक जून को वर्ल्ड मिल्क डे मनाया गया। नेशनल मिल्क डे 26 नवंबर को मनाया जाता है। दो जून को तेलंगाना गठन दिवस मनाया गया। उनतीसवां राज्य के रूप में 2014 में तेलंगाना आंध्र प्रदेश से अलग होकर के नया राज्य बना था। तीन जून को विश्व साइकिल दिवस मनाया गया। इस बार की थीम थी riding together for a sustainable future. पांच जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया गया, जिसकी थीम थी बीट प्लास्टिक पॉल्यूशन। सात जून को विश्व खाद्य दिवस food standards save lives theme के साथ। आठ जून को विश्व महासागर दिवस planet ocean tide tides are changing के साथ। आठ जून को ही विश्व ब्रेन ट्यूमर दिवस मनाया गया, protect yourself keep away from stress. विश्व मान्यता दिवस नौ जून को और बारह जून को विश्व बाल श्रम निषेध दिवस मनाया गया। तेरह जून को अंतर्राष्ट्रीय एनिमलिज्म जागरूकता दिवस और चौदह जून को मोस्ट इंपॉर्टेंट विश्व रक्तदाता दिवस, वर्ल्ड ब्लड डोनर डे। इसकी थीम थी give blood give plasma share life share often often. ये है इंपॉर्टेंट, ठीक है, इसकी थीम इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। पंद्रह जून को वैश्विक पवन दिवस मनाया गया और इसके अलावा सोलह जून को अंतर्राष्ट्रीय पारिवारिक प्रेषण दिवस मनाया गया, ठीक है ना, इंटरनेशनल फैमिली रेमिटेंस डे मनाया गया। और सत्रह जून को विश्व मरुस्थलीकरण और सूखा रोकथाम दिवस मनाया गया, ये भी इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है। इंटरनेशनल सोलिस्टिक फेस्टिवल डे इक्कीस जून को, इक्कीस जून को ही विश्व हाइड्रोग्राफी दिवस मनाया गया। तेईस जून को अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस मनाया गया। तेईस जून को संयुक्त राष्ट्र लोक सेवा दिवस मनाया गया। पच्चीस जून को विश्व नाविक दिवस मनाया गया और छब्बीस जून को विश्व ड्रग दिवस मनाया गया। सत्ताईस जून जून को दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट विश्व एमएसएमई दिवस मनाया जाता है और इसकी थीम थी future ready MSMEs for India at hundred, ये भारत वाली थीम थी। उनतीस जून को राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस मनाया गया, जो कि भारतीय सांख्यिकी के पिता पीसी महालनोबिस जी की जयंती पर मनाया जाता है। क्लियर है ना बिल्कुल? चलिए वीडियो को लाइक कर दीजिए, आप लोग वीडियो को लाइक करना भूल जाते हो और शेयर करना भूल जाते हो। वीडियो को लाइक कर दिया करो जिससे नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे, ठीक है। अगला, हाल ही में जारी ऊर्जा संक्रमण सूचकांक में भारत किस स्थान पर है? तो अभी ऊर्जा संक्रमण सूचकांक जारी किया गया दोस्तों और इसमें भारत है सड़सठवें स्थान पर, सिक्सटी सेवंथ पोजीशन पर भारत है। यहाँ पर देखिए द हिंदू का आर्टिकल है, India ranked sixty seventh on energy transition index, ठीक है। स्वीडन जो है ये टॉप पर है और रिपोर्ट कौन जारी किया है? डब्ल्यू ई एफ यानी वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा जारी किया गया है। अब इसमें स्वीडन, डेनमार्क ये सभी टॉप पर कंट्रीज हैं, ठीक है। तो यहाँ पर टोटल 120 देश शामिल किए गए हैं, जिसमें सड़सठवें स्थान पर भारत है, टॉप पर स्वीडन, सेकंड पर डेनमार्क और थर्ड पर नॉर्वे है। क्लियर? अब देखो पिछले दिनों में भी बहुत सारे सूचकांक जारी किए गए थे, उनको हम लोग रिवाइज कर लेते हैं। जैसे जैसे अभी देखो विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक जारी किया गया था, जिसमें भारत एक सौ इकसठवें स्थान पर है।
बहुत ही केयरफुली देखिएगा, ये पेज का आप स्क्रीनशॉट भी रख लेना, ठीक है ना, लेकिन पहले ध्यान से सुन लो क्योंकि सुनने से ज्यादा अच्छे से तैयार हो जाएगा। देखो यहाँ पर आर डब्ल्यू बी लिखा गया है, यहाँ पर सभी जगहों के नाम भी लिखे गए हैं। देखो जारीकर्ताओं के नाम, जो जो जारी किया है वो वो भी मैंने लिख दिया है, तो ये भी इंपॉर्टेंट है और ये भी पूछा जाता है, इसको इग्नोर मत करना। देखो विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक आपसे पूछा जाए कौन जारी किया, तो आप बताएंगे रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर के द्वारा जारी किया जाता है। और वैश्विक प्रतिस्पर्धात्मकता सूचकांक यानी कि ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स जो है ये किसके द्वारा जारी किया जाता है? आईएमडी के द्वारा जारी किया जाता है। इसमें भारत 40वें स्थान पर है, ठीक है, ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स में। ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स में ये भारत 127वें स्थान पर है और ये भी डब्ल्यू ई एफ के द्वारा जारी किया जाता है। देखो ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स और ये वाला देखो ग्लोबल एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स, दोनों ही डब्ल्यू ई एफ जारी करता है। हैंके की वार्षिक दुख सूचकांक में 103वें पर भारत है, दुख सूचकांक में 130वें पर है और हैप्पीनेस इंडेक्स में खुशहाली सूचकांक में 126वें पर है भारत, ठीक है। वैश्विक बौद्धिक संपदा सूचकांक आईपी इंडेक्स 42वें स्थान पर भारत है और विश्व बैंक की रसद संपदा यानी लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस इंडेक्स में भारत जो है 38वें स्थान पर है। विश्व खुशहाली सूचकांक में 126वें स्थान पर, हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में भारत 85वें स्थान पर। क्लियर है ना? चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में एनएमडीसी ने औरंगजेब लेन का नाम बदल करके क्या रख दिया? तो देखो एनएमडीसी ने अभी हाल ही में औरंगजेब लेन का नाम बदल करके एपीजे अब्दुल कलाम लेन कर दिया है। ये कहां पर है? ये दिल्ली में है, दिल्ली में है और दिल्ली के ही म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के द्वारा ये चेंज किया गया है, दिल्ली नगर निगम के द्वारा ये चेंज किया गया है, ठीक है। औरंगजेब लेन का नाम बदल दिया गया है। ये लुटियंस दिल्ली में स्थित है और अब ये नाम चेंज होगा। कुछ साल पहले ही जो रोड थी उसका नाम बदला गया था। अगस्त 2015 में एनएमडीसी के द्वारा ही इसकी रोड को, औरंगजेब रोड को नाम बदल करके डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम रोड किया गया था। अब इसकी लेन का भी नाम बदल करके औरंगजेब लेन से डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम लेन कर दिया गया है। अच्छा, एक और क्वेश्चन याद रखिएगा, यहीं से लिंक कर लो। औरंगाबाद जो कि महाराष्ट्र में है उसका नाम बदल करके छत्रपति संभाजी नगर कर दिया गया है। ये इंपॉर्टेंट है, पूछा जाएगा आपसे। अगला, जून 2023 में सीनियर महिला राष्ट्रीय फुटबॉल चैंपियनशिप किसने जीता? तो दोस्तों सीनियर महिला राष्ट्रीय फुटबॉल चैंपियनशिप जो है ये जीत लिया है तमिलनाडु ने। तमिलनाडु की टीम ने दूसरी बार ये खिताब जीता है। देखो senior women's national football championship, इसमें मणिपुर का हमेशा से दबदबा रहा है। मणिपुर जो है आपको जानकर हैरानी होगी, 1991 से ये टूर्नामेंट शुरू हुआ है और इनमें से आज तक यानी कि देखो मोटा मोटा कितना 30-32 साल हुए हैं, 30-32 साल में अकेले मणिपुर ने 21 बार ये टूर्नामेंट जीता हुआ है, 21 बार, ठीक है। मणिपुर का काफी दबदबा रहा है। इसके बाद पश्चिम बंगाल दो बार जीता है, दूसरा सबसे ज्यादा विजेता पश्चिम बंगाल और तमिलनाडु अब हो गया है, जो कि अभी दो दो बार ही जीत चुके हैं, ठीक है। तो दो बार तमिलनाडु भी अब जीत चुका है।
इस बार तमिलनाडु ने हरियाणा को हरा करके जीता है, ठीक है। अच्छा, इससे पहले या कहें कि पिछली बार का चैंपियन कौन था, तो पिछली बार का भी चैंपियन मणिपुर ही था। यानी अगर आप समझो कि अगर पूछा जाए किसी भी वर्ष में तो आप आंख बंद करके लगा देना मणिपुर, ठीक है, रीसेंट का एक दो वर्ष हटा करके। तो फिलहाल तमिलनाडु जो है इसने जीत लिया है अभी वाला, हरियाणा को हरा करके। तमिलनाडु दूसरी बार जीता है, तो पिछली बार कब जीता था? 2018 में पिछली बार जीता था, ठीक है। तो फाइनल मैच अमृतसर के गुरु नानक स्टेडियम में खेला गया। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में हेमिस फेस्टिवल कहाँ मनाया गया? Very very most important question. Hemis festival, Hemis festival दोस्तों लद्दाख में मनाया जाता है। हेमिस महोत्सव बहुत ही पॉपुलर महोत्सव होता है, वहां पर तिब्बतीय लोगों के, तिब्बतीय कम्युनिटी के द्वारा ये मनाया जाता है और वार्षिक रूप से मनाया जाता है हेमिस फेस्टिवल, ठीक है, लद्दाख में। ये भगवान पद्म संभव की जयंती पर मनाया जाता है, इन्हीं की जयंती को ये समर्पित है। और ये जो भी इंफॉर्मेशन मैंने यहाँ पर लिख रखी है सबसे क्वेश्चन बन सकता है, बहुत ही केयरफुली इसको याद रखिएगा और नोट डाउन कर सकना तो नोट डाउन कर लेना। आजकल क्वेश्चन ये कम पूछा जा रहा है कि हेमिस महोत्सव कहाँ मनाया गया, आजकल ये ज्यादा पूछा जा रहा है कि ये किसको समर्पित है या किस प्रकार का नृत्य होता है, ठीक है, या कहाँ के किस क्षेत्र में होता है, किस मठ में होता है। तो ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको याद रखने हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो एक तो भगवान पद्म संभव की जयंती को समर्पित है हेमिस महोत्सव। इस अवसर पर ये लोग चाम नृत्य करते हैं और चाम नृत्य बहुत ही ज्यादा पॉपुलर होता है, ठीक है। साथ ही साथ जटिल थंगकास या कहें बौद्ध चित्रों का अनावरण किया जाता है। करामाती क्षेत्र में होता है, खास करके विशेष रूप से हेमिस गोम्पा मठ में आयोजित होता है। अच्छा, ये हेमिस फेस्टिवल इतना ज्यादा फेमस है कि वहां के एक नेशनल पार्क का भी नाम हेमिस नेशनल पार्क है, हेमिस नेशनल पार्क है। आपको याद आ रहा होगा ना, भारत का सबसे बड़ा ये नेशनल पार्क है, भारत का सबसे बड़ा नेशनल पार्क है। आपसे पूछा जाएगा तो आप यही बताएंगे, ठीक है। बड़ा नेशनल पार्क कहां पर है? लद्दाख में है। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। हाल ही में किस राज्य सरकार ने वन टैप वन ट्री अभियान शुरू किया? तो वन टैप वन ट्री अभियान शुरू किया है दोस्तों उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने। उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ये पौधरोपण को बढ़ावा देने के लिए one tap one tree campaign शुरू किया है। इसके तहत उत्तर प्रदेश जो है ग्रामीण क्षेत्रों में प्रत्येक नए जल कनेक्शन दे रहा है, जो उसके साथ ही साथ निःशुल्क पौधे भी दे रहा है, फ्री में पौधे का भी, प्लांट्स का भी वितरण कर रहा है, जिससे लोग पौधरोपण को आ, मतलब प्रिफर करें, पौधरोपण किया जा सके, पौधे लगाए जा सके। नमामि गंगे कार्यक्रम और ग्रामीण जल आपूर्ति विभाग भी इसमें मदद कर रहे हैं। क्लियर है? अच्छा, आपकी मदद करने के लिए सीजीएल में आपका स्कोर ज्यादा से ज्यादा कराने के लिए आज से दोस्तों क्लासेस शुरू हो रही हैं। आज दोपहर में 12 पीएम पर मिलिएगा। बायोलॉजी से शुरुआत कर रहे हैं, जहां से सबको डर लगता है सबसे ज्यादा, उसी सब्जेक्ट से शुरुआत कर रहे हैं। 4 दिन की क्लास होगी बायोलॉजी की, इसके बाद 4 दिन के बाद अदर सब्जेक्ट उठाया जाएगा।
इस चार दिन में ना हम लोग 300 मोस्ट इंपॉर्टेंट जो पूछे गए क्वेश्चंस हैं और उनसे रिलेटेड जो कॉन्सेप्ट है उनको मैं बताऊंगा, जिससे अगर आपको बायोलॉजी में बिल्कुल भी नहीं आता है ना, फिर भी आप बहुत बढ़िया अच्छे जानकार हो जाओगे बायोलॉजी में, ठीक है। इसके अलावा रात में भी एक क्लास आएगी 8 PM पर, वो होगी कंप्यूटर की मैराथन। तो अगर कंप्यूटर से भी आपको डर लगता है तो कंप्यूटर भी आप कंप्लीट कर लेना। देखो शुरुआत में उन्हीं सब्जेक्ट को लिया जा रहा है जिनसे लोगों को डर लगता है, जो लोग नहीं तैयार कर पाए रहते हैं, ठीक है। तो ये दो चैप्टर जो है, दो सब्जेक्ट जो है वो आप आज तैयार कीजिए आज से, और उसके बाद एक दो दिनों के बाद सब्जेक्ट चेंज होगा। ऐसे ऐसे करके सारे सब्जेक्ट आपके कवर कराए जाएंगे सीजीएल एग्जाम के पहले पहले। मात्र पंद्रह दिन आप मुझे दीजिए, पंद्रह दिनों में आपका gs बहुत ही अच्छे से मजबूत करा दूंगा। तो आप डेली जुड़िए 12 पीएम और 8 पीएम पर लाइव मेरे साथ ओनली ऑन यूट्यूब। अब बात करेंगे उत्तर प्रदेश की। उत्तर प्रदेश देखिए, बाकी बेसिक चीजें तो मैं आपको कई बार बता चुका हूं, ठीक है। तो आज यहां पर हम लोग कुछ और चीजें बताते हैं। जैसे जैसे आ, मैंने आपको बताया था ना, यूपी जब भी आएगा तो मैं आपको थोड़ा थोड़ा स्पेशल चीजें बताऊंगा, यूपी स्पेशल। तो देखो अगर आपसे पूछा जाएगा यूपी में बताओ सबसे ऊपर सबसे नॉर्थ में कौन सा जिला है, तो आप बताएंगे सहारनपुर है। कौन सा है? सहारनपुर जो है ये सबसे नॉर्थ में पड़ता है, यहां पर पड़ता है सहारनपुर। ये तीन राज्य से अपना बॉर्डर शेयर करता है, किसे किसे? हिमाचल प्रदेश, हरियाणा और उत्तराखंड से। अगर आपसे पूछा जाए कि चलो बताओ सबसे पूर्व में कौन सा जिला है भारत का, उत्तर प्रदेश का, तो आप बताएंगे बलिया जिला है। ये जो निकला हुआ है ना पूंछ टाइप का, ये बलिया जिला है, ठीक है। बलिया जिला ये बिहार से अपना बॉर्डर शेयर कर रहा है। अगर आपसे पूछा जाए सबसे दक्षिणतम, सबसे साउथ में उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला है, तो आप बताएंगे इधर ये है सोनभद्र, ठीक है। ललितपुर आपको देखने में लग रहा होगा, लेकिन एक्चुअली में सोनभद्र जो है ये सबसे सबसे दक्षिण में पड़ जाता है, सोनभद्र, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए सबसे पूर्व में कौन सा है, तो आप इधर बताएंगे शामली। शामली आपको यहाँ पर मिल जाएगा, मिल जाएगा शामली। शामली जो है, शामली जो है सबसे पश्चिमी है, ठीक है, पश्चिम, ठीक है, यहाँ पर क्लियर है ना। तो ये चार हो गए सीमावर्ती इसके जिले, बॉर्डर बॉर्डर वाले। और इसके अलावा बाकी चीजें तो मैंने आपको कल बता दिया था। कुछ और चीजें जैसे कि पांच एयरपोर्ट, हाँ पांच इंटरनेशनल एयरपोर्ट वाला इकलौता ये राज्य है, सबसे ज्यादा इंटरनेशनल एयरपोर्ट वाला कौन कौन से हैं, तो देखो सबसे पहले लखनऊ वाला याद रखना, चौधरी चरण सिंह इंटरनेशनल एयरपोर्ट। इसके अलावा बनारस में बाबतपुर में है एक लाल बहादुर शास्त्री इंटरनेशनल एयरपोर्ट। अयोध्या में बन रहा है पुरुषोत्तम भगवान श्री राम इंटरनेशनल एयरपोर्ट। इसके अलावा मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम इंटरनेशनल एयरपोर्ट। इसके अलावा कुशीनगर में कुशीनगर इंटरनेशनल एयरपोर्ट है। नोएडा में नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट बन रहा है, पहले इसका नाम जेवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट था, ये भी आप याद रखेंगे। किस कंपनी ने प्राधिकृत आर्थिक संचालक AEO T3 का दर्जा प्राप्त किया? तो अभी हाल ही में महारत्न कंपनी गेल, गेल यानी gas authority of India limited, ये एक महारत्न कंपनी है और ये जो है authorised economic operator T3 का दर्जा प्राप्त कर लिया है। ये प्राप्त करने से क्या होता है, ये प्राप्त करने से इसको अपना व्यापार वगैरह करने में काफी ज्यादा छूट मिलेगी और कुछ टैक्स वगैरह में भी कंसेशन मिलेगा। तो ये बेसिकली क्योंकि के द्वारा ये किया जाता है, ठीक है ना, सीबीआईसी के द्वारा, सीबीआईसी बोले तो central board of indirect taxes and customs के द्वारा ये दिया जाता है, ये टैग, ये कहें कि स्टेटस दिया जाता है। तो इससे द्वारा ये आ, कई जगह पर चेकिंग में भी काफ़ी मदद पाएगा, सहूलियत पाएगा, कुछ जगहों पर टैक्स छूट भी पाएगा, ठीक है, और व्यापार बड़ी आसानी से ये कर सकेगा, ठीक है, कस्टम्स वगैरह का उतना दिक्कत नहीं होगा इसको। तो फिलहाल सीबीआईसी और वित्त मंत्रालय के द्वारा ये दिया जाता है अथराइज्ड इकोनॉमिक ऑपरेटर का दर्जा, तो ये पा गया है दर्जा टी थ्री का गेल, ठीक है। गेल के बारे में बात करें तो उन्नीस सौ चौरासी में स्थापित हुआ था, नई दिल्ली में हेडक्वार्टर है। संदीप कुमार गुप्ता जी इसके महानिदेशक हैं। आगे, हाल ही में किस केंद्रीय मंत्री ने रिपोर्ट फिश डिजीज ऐप शुरू किया? तो देखो इसको शुरू किया है पुरुषोत्तम रूपाला जी ने। पुरुषोत्तम रूपाला जी ये मत्स्य पालन के ये मंत्री हैं। कल मैंने गलती से एक बार बोल दिया था एमएसएमई मंत्री, ठीक है ना, तो उसको करेक्ट कर लीजिएगा। एमएसएमई मंत्री नारायण तातू राणे जी हैं। पुरुषोत्तम रूपाला जो हैं ये मत्स्य विभाग के मत्स्य पालन के ये मंत्री हैं। रिपोर्ट फिश डिजीज ऐप इन्होंने शुरू किया हुआ है, ठीक है। अच्छा देखो, कभी कभी क्या होता है ना कि दिमाग में कुछ और चल रहा होता है, मुँह से कुछ और निकल जाता है, लेकिन वो कॉमन चीज़ें होती हैं, बहुत ही रेयर चीज़ें। अगर आप समझ लो कि अगर रेगुलर स्टूडेंट हो तो आपको वो पता चल जाएगा कि हाँ ये छोटा सा मिस्टेक हुआ है, तो उसके लिए आप परेशान मत हुआ करो। वो जैसे ही नज़र में आता है मैं अगले दिन उसको करेक्ट करवा देता हूँ, ठीक है ना। तो जैसे यहाँ पर मैंने आपको बगल बता दिया था, तो कभी-कभी निकल जाता है मुंह से, दिमाग में वही चल रहा होता है, लेकिन यहाँ पर क्योंकि अगला स्लाइड देखना होता है या अगला पॉइंट आपको बताना होता है, तो इस वजह से वो गलती से निकल जाता है, ठीक है। चलो, तो पुरुषोत्तम रूपाला जी ने इसे लॉन्च किया है, रिपोर्ट फिश डिजीज ऐप, और ये नाम से ही स्पष्ट है किस लिए होगा। फिश डिजीज जो होती हैं, यानी कि मछलियों की जो बीमारी होती हैं, उनके बारे में रिपोर्ट करने के लिए ये ऐप शुरू किया गया है, ठीक है। जो मछुआरे हैं, जो मछली के जानकार हैं, जो अंतर्राष्ट्रीय दायित्वों को पूरा करते हैं, उनको अगर कोई मान लो इन्फॉर्मेशन मिलती है तो वो इसके थ्रू भी जो है इन्फॉर्म कर पाएंगे, ठीक है। तो ICAR national bureau of fish genetic resources Lucknow, इसके द्वारा ये ऐप डेवलप किया गया है। ये ऐप मछली किसानों को कनेक्ट करने के लिए केंद्रीय मंच होगा। अगला, किस देश ने विदेशी श्रमिकों के लिए डिजिटल खाना बदोश रणनीति शुरू की? ये शुरू किया है कनाडा ने। कनाडा ने विदेशी श्रमिकों को अपने यहाँ रोकने के लिए डिजिटल खाना बदोश रणनीति शुरू किया है। इसके तहत क्या होगा? इसके तहत होगा ये कि अगर मान लीजिए कोई विदेशी श्रमिक है और वो छह महीने तक कनाडा में रहने की अनुमति चाहता है और सोचता है कि उसे नौकरी वगैरह मिल जाए, जॉब वगैरह मिल जाए, तो फिर उसे यहाँ पर मंजूरी मिल जाएगी, ठीक है। उसके पास देश में समय बढ़ाने का भी अवसर मिलेगा। इससे क्या होगा? इससे कनाडा में लोग आएंगे, क्योंकि वहां पर स्टे कर सकते हैं, सरकार की अनुमति होगी, तो वहां पर एक स्किलफुल जो पेशेवर हैं वो मिल सकेंगे। ठीक है, आप देखो कनाडा वगैरह अमेरिका वगैरह में क्या है, अगर वहां से सभी इंडियंस को ही अगर निकाल दिया जाए ना, तब भी वो लोग इतना इकोनॉमी उनकी डाउन हो जाएगी। ठीक है, केवल इंडियंस को निकाल दिया जाए। और वहीं अगर चाइनीज को, पाकिस्तानी वगैरह को, हाँ पाकिस्तानी भी, भी काफ़ी टैलेंटेड हैं पर्सन जो विदेशों में चले जाते हैं, तो ऐसे बहुत सारे देशों के अगर निकाल दिए जाए ना, तो वो लोग इतनी बड़ी इकोनॉमी ना रहे आज के टाइम पर। ठीक है, वो लोग हैं क्योंकि लोग जो हैं वहाँ बेहतर माहौल पाते हैं, बेहतर इक्विपमेंट पाते हैं और उसके बाद वो अपने टैलेंट का यूज वहाँ पर करते हैं। यही काम चाह रहा है कनाडा भी कि वो विदेशी श्रमिक जो स्किलफुल हैं खास करके, ठीक है, यहाँ श्रमिक देख करके लेबर मत समझना, जो स्किलफुल हैं वो एम्प्लॉयज वहां पर रुक सके, इसके लिए इन्होंने डिजिटल खानाबदोश रणनीति शुरू की है। अब कनाडा आया है तो कनाडा देखते हैं वर्ल्ड मैप में कहाँ पर है। वर्ल्ड मैप में आप देखोगे तो ये रहा अपना प्यारा भारत। यहाँ से आपको आना है नॉर्थ अमेरिकन कॉन्टिनेंट में, बहुत ही आराम से आप आ जाओगे, चाहे इधर से आओ चाहे उस साइड चलो। तो देखो ये है नॉर्थ अमेरिकन कॉन्टिनेंट, इसमें टोटल है तेईस देश। लगता तो है बस तीन ही देश हैं, Mexico, United States of America और कनाडा, लेकिन अगर इन सबको भी मिला लिया जाए ना तो ये सब टोटल हो जाते हैं तेईस देश। फिलहाल यहाँ पर हम लोग बात करेंगे कनाडा की। दुनिया में सबसे बड़ी तटीय सीमा कनाडा की ही है, सबसे बड़ी तटीय सीमा है। यहाँ पर इतने छोटे छोटे द्वीप हैं कि सबका कोस्टल बॉर्डर है। तो कनाडा जो है इसकी कैपिटल होती है ओटावा, जो कि यहाँ पर पड़ती है। यहाँ पर देखो ये है ओटावा। मॉन्ट्रियल में भी, मॉन्ट्रियल भी यहीं पर है, ओटावा भी यहीं पर है, ओटावा इसकी कैपिटल है। कनाडा की जो करेंसी होती है वो कैनेडियन डॉलर होता है और ये यूएस के डॉलर के मुकाबले में काफी कमजोर है। लोग क्या करते हैं ना, कनाडा में जा करके घर ले लेंगे और उसके बाद यूएस में जॉब करेंगे, यहाँ से कमाएंगे, उसके बाद ले जाकर कनाडा में खर्चेंगे, तो इससे उनको काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट होता है। और यहाँ पर बॉर्डर एरिया में क्योंकि उतना डिस्प्यूट है नहीं, तो फिर आराम से आ जा सकते हैं लोग, यहाँ रहते हैं और दूसरी जगह जाके जॉब करते हैं। अगला, बिजली आपूर्ति के मामले में भारत का कौन सा राज्य शीर्ष पर है? तो बिजली आपूर्ति के मामले में अभी एक रिपोर्ट आई है, इसमें बताया गया है कि गुजरात जो है ये टॉप पर है। गुजरात टॉप पर है पावर सप्लाई के मामले में सबसे ज्यादा, ठीक है ना। और सेकंड पर महाराष्ट्र है, थर्ड पर तमिलनाडु, फोर्थ पर आंध्र प्रदेश है। जो सबसे ज्यादा चेंजेस आया वो देखने में मिला बिहार में। बिहार जो है ये उत्तर प्रदेश और झारखंड को पीछे करते हुए पांचवा सबसे ज्यादा पावर सप्लाई वाला राज्य बन गया है, ठीक है ना। ये लोग तो पहले से ही थे तो इनके लिए उतना सरप्राइज वाली बात नहीं थी। बिहार ने उत्तर प्रदेश और झारखंड को पीछे कर दिया है। पिछले वर्ष बिहार में बिजली आपूर्ति जो है इसमें सत्रह प्रतिशत की वृद्धि देखने को मिली है और इसने लक्ष्य बनाया है कि दो हज़ार पच्चीस तक राज्य के सभी घरों में twenty four into seven power supply किया जाए, ठीक है। ये बिहार में हो जाएगा। और देखो अगर पावर सप्लाई और रोड ट्रांसपोर्ट सिस्टम ये अगर बढ़ जाता है, ये अगर किसी भी राज्य में या कहीं पर भी ज़्यादा मात्रा में या ट्वेंटी फोर इंटू सेवन हो जाता है, सहूलियत हो जाती है, तो समझ लो उसकी इकोनॉमी अपने आप तेजी से ग्रो होने लगती है।
फिलहाल हम लोग यहाँ पर यहीं पर समाप्त करते हैं क्योंकि टेन क्वेश्चन हो गए हैं आज के, और हम लोग आगे बढ़ेंगे। लेकिन फिर से मैं आपसे कहना चाहूँगा बारह बजे आज जुड़िएगा हमसे, और आठ बजे शाम को कंप्यूटर के लिए, बारह बजे आप बायोलॉजी के लिए जुड़िएगा। एक बार आप आज का क्लास देखिए, उसके बाद आगे कंटिन्यू करना है कि नहीं करना है ये आप डिसाइड कीजिएगा, ठीक है। अगर आपको लगता है कि आपका लास्ट टाइम पर बहुत ज़्यादा स्कोर बढ़ सकता है gs में, जिससे आपको डर लगता था, तो आप जरूर जुड़िए इस क्लास से। पैंतालीसवां दिन है हम लोग का रिवीजन का, और आज भी हम लोग बीस क्वेश्चन रिवाइज करेंगे। राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस ग्यारह अप्रैल को मनाया जाता है। भारतीय चुनाव आयोग ने अभी हाल ही में आम आदमी पार्टी को राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा दे दिया है। आज के टाइम पर छह नेशनल पार्टीज हो गई हैं इंडिया में। सार्वजनिक परिवहन वाले दुनिया के सबसे अच्छे शहरों की लिस्ट में मुंबई उन्नीसवें स्थान पर है। और अभी डी गुकेश जो हैं ये शतरंज खिलाड़ी हैं, इन्होंने विश्व शतरंज आर्मागेडियन एशिया और ओसेनिया का खिताब जीता है। अच्छा, इन्हीं को इस बार आ, सत, आ, समझ लो कि प्लेयर ऑफ द ईयर का भी अवार्ड मिला है शतरंज में। फ्रीडम हाउस इंडेक्स में अभी हाल ही में तिब्बत जो है ये दुनिया का सबसे कम आजाद देश का दर्जा पाया हुआ है। International federation of equestrian sports विश्व कप फाइनल्स 2024 की मेजबानी ये सऊदी अरब में की जाएगी। भारत सरकार ने प्रधानमंत्री राष्ट्रीय भिक्षुता मेला या कहे पीएम नाम का आयोजन राजस्थान में किया। यूपी के सीएम आदित्यनाथ जी ने दो दिवसीय राष्ट्रीय जलवायु सम्मेलन का उद्घाटन लखनऊ में किया है, इंपॉर्टेंट है। मराठा उद्योग रत्न पुरस्कार से सम्मानित किए गए नीलेश सांबरे। और अभी हाल ही में ताइवान के पास लाइव फायर अभ्यास शुरू किया गया चाइना के द्वारा। मानव अंतरिक्ष का उड़ान अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय दिवस 12 अप्रैल को मनाया जाता है। संजीवनी परियोजना हिमाचल प्रदेश ने शुरू किया है। और अभी हाल ही में गोंड पेंटिंग मध्य प्रदेश का प्रोडक्ट है जिसे जीआई टैग मिला है। बसोहाली पेंटिंग है जम्मू एंड कश्मीर का और गोंड पेंटिंग है मध्य प्रदेश का, दोनों को ही अभी मिला है जीआई टैग। वैसे मधुबनी पेंटिंग बिहार को भी मिल चुका है। अपरेश कुमार सिंह ये त्रिपुरा उच्च न्यायालय के नए मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किए गए हैं। भारत और ग्रीस के बीच में इनिओचस 2023 अभ्यास आयोजित हुआ है। इसके अलावा जेड एस आई शोधकर्ताओं ने गुफा में मेढक की एक नई प्रजाति खोजी है मेघालय में। एल एन टी कंपनी द्वारा भारत के पहले थ्री डी डाकघर भवन का निर्माण किया गया बेंगलुरु कर्नाटक में। वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट, अभी वीडियो एग्जाम में पूछा गया था ये क्वेश्चन, ठीक है। देखो यहीं से क्वेश्चन आ रहे हैं, लोग पूछते हैं ना कहाँ से क्वेश्चन आए, देखो भैया यहीं से सारे क्वेश्चन आए हुए हैं। तेलंगाना के राज्यपाल ने अभी हाल ही में तेलंगाना मोटर वाहन कराधान अधिनियम, जयशंकर तेलंगाना राज्य कृषि विश्वविद्यालय विधेयक और तेलंगाना नगर पालिका कानून संशोधन विधेयक, ये तीन को मंजूरी दी है। अभी हाल ही में जम्मू कश्मीर ने तीन दिवसीय बैसाखी महोत्सव का आयोजन किया है। और विदेश मंत्री एस जयशंकर जी ने तुलसी घाट बसो बहाली परियोजना का शुभारंभ किया युगांडा में। क्लियर है ना बिल्कुल। अब 900 क्वेश्चन आपने रिवाइज कर लिया है, जैसे ही 1000 क्वेश्चन हो जाएंगे इसकी पीडीएफ मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद यहाँ तक जुड़ने के लिए। अच्छा लास्ट डे का क्वेश्चन रह गया है, इसमें पूछा गया था आपसे कि एमएसएमई दिवस कब से मनाया जाना शुरू हुआ, 2018 से। फीफा की स्थापना 1904 पेरिस में हुई थी। आज आपको क्या बताना है, उत्तर प्रदेश का एकमात्र national park Dudhwa national park किस जिले में स्थित है?
अगला, वर्तमान यूपी का सबसे बड़ा एक्सप्रेसवे गंगा एक्सप्रेसवे की कुल लंबाई कितनी है? तो दोनों क्वेश्चंस के बारे में आपको बताना है, जो भी डिटेल हो, और इसकी क्विज पीडीएफ बिल्कुल फ्री में आपको दी जाती है। MJT ऐप डाउनलोड करो। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।